हलो दोस्तों स्वागत है आप लोग का एक बर फिर से रोजेंडर पर तो इस बार की जो वीडियो है उसका टॉपिक है लाइफ साइकल आफ अस्टार एक स्टार की पूरी की पूरी लाइफ साइकल जो की इतनी जादा लंबी होती है कि हम लोग सुच भी नहीं सकते तो चलिए स्टार करते हैं कैसे एक स्टार का बर्थ होता है तो सबसे पहले जो स्टार का बर्थ होता है वो होता है एक जगे जिसको कहते हैं हम लोग नेबियूला तो नेबियूला क्या होते है जल्ली से बताता हूँ आप लोगो नेबियूला बड़े बड़े गैस के बादल होते हैं इतने जादा बड़े कि हम लोग सोच भी नहीं सकते हैं किसी गैलेक्सी जितने बड़े भी हो सकते हैं या फिर छोटे भी हो सकते हैं तो काफी जादा जह सकते हैं हम लोग स्टार के लिए यहां से स्टार की लाइफ जो है स्टार्ट होती है होता क्या है सबसे पहले गैस जो है लाखों करोडों सालों में एक साथ आती जाती है वो एक साथ मिलती है करीब आती है और ग्रैविटी की वज़े से और ज्यादा गैस जो है करीब आती है जिसकी वज़े से वो जो गैस पहले पास आई थी, अब वो heat up हो जाती है, heat up हो जाने की वज़े से उसका temperature और भी ज़्यादा बढ़ता रहता है, बढ़ता रहता है, और यहाँ form होता है core of the star. और star के core में फिर start होती है एक बहुत ही जादा जरूरी चीज़ जो की star को बहुत power देती है, जिसका नाम है nuclear fusion. और nuclear fusion में mainly होता क्या है, दो hydrogen के particles, दो hydrogen के atoms मिलते हैं और एक helium atom बनाते हैं. तो यहाँ से चालू होती है हमारे star की journey, तो real journey star की start होती है and then वो फिर आता है main sequence star की तरफ, यानि कि अपने life के अगले stage की तरफ, जिसे हम लोग जवानी कह सकते हैं, तो star की जवानी जो आती है main sequence star में आती है. उसमें nuclear fusion बहुत ही ज़्यादा rapid rate से होता है, मतलब की hydrogen एक दूसरे से मिलकर helium बना रही होती है, बहुत सारी चीज़े हो रही होती है, stars के अंदर इतनी ज़्यादा energy होती है उस time की वो एक पूरा का पूरा solar system जो है, रख सकता है अपने पास, एक star इतनी ज़्यादा gravity होती हो उसके पास, बस पूछिए ही मत, और फिर उस time पे होता क्या है, कि उसके अंदर की जितनी भी hydrogen gas है, जितना भी hydrogen fuel है, वो burn होते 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 होते, एक time ऐसा आता है कि जब वो burn होना, बंद हो जाता है, यानि कि hydrogen fuel जो है, खतम हो जाता है, वैसा बहुत जल्दी नहीं होता ह यह सालों में है, millions and trillions में होता है, बट जब यह होता है, तो अगली स्टेज आती है सार की life की, जिसे हम लोग कहते हैं red giant, यानि कि वो एक बहुत बड़ा सा red giant बन जाता है, इतना बड़ा कि अगर हमारा sun एक red giant बनेगा, तो अर्थ और मार्स को तो खाई जाएगा, इतना तो बस अब समझ लेजे कि जब red giant हमारा sun बनेगा, तो हमारी अर्थ को तो खाई जाएगा, और जब अगर कोई बड़ा स्टार जो है, अगर वो red giant बनेगा तो तो उतना super red giant बनेगा, कि मान लीजे क्या पता, शायद हमारे solar system जितना ही बन जाए, red giant, ओके तो हमारे solar system जितना red giant बहुत ही जादा बड़ा हो जाएगा, तो आगे बढ़ते हैं इस चीज़ में, तो मैं आप लोगो बताता हूँ कि red giant जो star बनेगा, वो कितने time में बनेगा, उसकी life कितनी जादा होगी, main sequence की, वो किस चीज़ पर depend करता है, वो depend करता है, size of the star और color of the star, size of the star पर ऐसे depend करता है जितना छोटा star होगा, उतना कम fuel जलाएगा, उतनी जादा देर तक जिन्दा रहेगा, यानि कि उतनी जादा देर तक main sequence में रहेगा, और जितनी कम energy वाला star होगा, उतना जादा जिन्दा रहेगा, जैसे मान लीचे, एक star है, जो कि हमारे sun जितना है, या फिर sun से छोटा है, वैसे sun से अगर eight times या nine times छोटा कोई star होगा तो उसे हम लोग star कहेंगे यह नी क्योंकि उसमें nuclear fusion हो ही नहीं पाएगा तो slightly हम लोग sun को एक basic star मानके चलते हैं तो sun जैसा जो star है उसमें क्या होगा कि main sequence में hydrogen fuel burn होता रहेगा and then क्या होगा कि उसमे red color का अगर वो होगा तो उसकी life बहुत ज़्यादा होगी बट मान लीजे अगर वो blue color का हुआ तो तो मतलब कि वो ज़्यादा energy अपनी जला रहा है तो उसका जो nuclear fusion है बहुत ज़्यादा जल्दी हो रहा है अब मान लीजे 20 times than the mass of our sun तो उसकी life तो बहुत ही ज़्यादा चोटी हो जाती है अगर वो blue color का है और अगर मान लीजे वो बहुत ज़्यादा बड़ा भी है तो काफी चोटी life जो है उसकी हो जाती है हमारे sun के मामले में अगर compare करें sun से तो तो इसी लिए sun हमारा जादा देर तक जिन्दा रहता है और जो जादा energy खर्च करते हैं उनकी hydrogen fuel जल्दी खतम हो जाता है तो वापस से आते है red giant पे तो red giant में क्या होता है कि जब सारा hydrogen fuel जो है खतम हो जाता है तब star अपना helium fuel यूज करने लगता है यानि कि जितनी helium उसके बास बची है वो बाद में nuclear fusion करने लगती है और बहुत ही rapidly यह nuclear fusion होता है और जो main sequence star है उससे कम टाइम तक जो है हमारा stable रहता है यह red giant तो red giant काफी जल्दी जो है collapse कर जाता है या फिर supernova में convert कर जाता है तो red giant में helium fuel मिलता है फिर वो एक साथ बनाता है carbon atoms बनाता है oxygen atoms तो यहाँ पर काफी बड़े periodic table के जितने भी elements है वो सारे बनने लगते हैं कब तक जब तक एक iron नहीं बन जाता तो iron के जैसे ही atoms बनने लगते हैं उस core में तब star की life का वो end होता है और कुछ seconds की ही life बच जाती है तो जैसा कि मैंने आप लोगों को बताए कि star के size पे depend करता है कि वो कितना जिएगा और star के size पे ये भी depend करता है कि red giant के बाद उसकी life कैसी होगी तो अगर sun जितना star है तो तो वो white dwarf बन जाएगा white dwarf मतलब कि उसका सारा mass जो है एक तो पहले nebula में convert हो जाएगा वो जिसके आसपास बहुत सारी धूल भर जाएगी and then बीच में उसके center पे जितना भी उसका mass है almost बहुत जादा mass 80 to 90% of the mass of sun जो है वहाँ पर collapse होके रह जाएगा अर्थ जितने diameter में तो 25 से 30 हाथियों के बराबर होता है वो एक चमच भर उसका white dwarf का matter तो इतना जादा dense होता है white dwarf और ये तो हो गई हमारे sun जितने planets की sun जितने stars की बात बट जब हम आगे बढ़ते हैं और जादा massive stars के बारे में बात करते हैं जो की मान लेजए अगर हम लोग sun की जगे पर उसको रखें और वो जुपिटर तक पहुंच जाए इतने size का जो है star जो है अगर हमारे को देखना है कि उसका क्या बनता है red giant के बाद तो red giant के बाद जब उसमें iron बनने लगता है तब वो एक supernova में convert होता है और supernova एक atomic bomb explosion की तरह होता है मतलब कि इतना ज़्यादा rapid rate से explosion होता है वहाँ पर कि बस हम लोग सोच भी नहीं सकते आगर हम लोग वहाँ पर रहे तो फिर तो भाई हमें बचाने वाला कोई भी नहीं वहाँ पर नहीं रह पाएगा क्योंकि भाई इतना ज़्यादा energy release होती है उस supernova explosion में कि आजपास के stars भी जो है उस shock से काफी हद तक हिल जाते है तो जैसे ही इस supernova explosion होता है तो बहुत तेज ऐसे explosion होता है then wrapped उसी time क्या होता है कि star जो है collapse करने लगता है अपना सारा matter जितना भी mass है उसका सारा का सारा एक point वा concentrate होने लगता है और बहुत ज़्यादा concentrate होते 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 है इतना ज़्यादा dance हो जाता है कि वो फिर खेलाता है एक neutron star जो कि 19 km या फिर 20 km तक के diameter में होता है इतना जितना तो हमारा एक शहर भी नहीं होता तो इतने से डायमेटर में इतना सारा ह्यूज मास आ जाता है अब आप सोचोगे कि उसको तो कोई भी उठा लेगा बट नहीं अगर आप उस न्यूट्रॉन स्टार पर जाओगे इस चीज़ को कहते हैं न्यूट्रॉन स्टार उ न्यूट्रॉन स्टार पर जाओगे तो आपकी बॉड़ी भी कोलाप्स कर जाएगी क्योंकि इतना ज्यादा ग्रैविटी होगी वहाँ पर कि हम लोग तो वहाँ खड़े भी ने रहा पाएंगे हमारा वेट वहाँ पर इतना ज्यादा हो जाएगा तो हम लोग कोलाप्स कर जाएंगे तो इसलिए neutron star जो है वहाँ पर बनता है और neutron star की magnetic field बहुत ही strong होती है और वो इतना ज्यादा rapidly घूमता है कि बस उसकी spin जो है बहुत ही तेज होती है अर्थ से तो बहुत ही ज्यादा तेज होती है बट अगर अब हम थोड़ा और उपर से जैसे red giant जो star बना था अगर वो sun से 30 times ज्यादा हो मतलब इतना ज्यादा बड़ा star हो कि sun से बहुत ही ज्यादा अगर हम लोग उस compare करें तो sun उसके सामने कम से कम नहीं तो जैसे मालेजे एक हमारी pencil की nib है and then हमारा पूरा एक ground है तो इतना ज्यादा difference होगा अगर हमारे sun में और उस star में तो फिर क्या होता है कि जब वो supernova में convert होता है तब एक बहुत ही ज्यादा जानी मानी चीज़ बनती है जिसको हम लोग black hole के आम से जानते हैं black hole पर एक पूरी वीडियो आगे चलकर मैं बनाऊंगा बट अभी के लिए मैं आप लोगो को पता देता हूं कि वो जो star है उसका सारा मास इतना ज्यादा concentrated हो जाता है एक जगे पे कि बस वहाँ पर वो space को इतना ज्यादा bend करने लगता है कि light भी उससे बच खोल कहते हैं तो यह थी पूरी main sequence से लेकर planetary nebula तक की उसकी journey कब उसका बर्थ होता है कैसे उसके nebula में बर्थ होता है कैसे वो खुद एक nebula बन जाता है और बाद में जो है एक या तो white dwarf बनेगा या neutron star बनेगा या फिर एक black hole बनेगा depending on the size of star like करें अगर आपको यह video पसंद आई share करें अपने दोस्तों के साथ